ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar kathayen। मैं हूं आपके साथ rimjhim sharma. दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को वरुथिनी एकादशी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। वैशाख मास की एकादशी है दोस्तों, कृष्ण पक्ष की, और इस एकादशी का अन्य जो साल की अन्य एकादशियां होती हैं उससे कहीं ज्यादा महत्व होता है। तो इस बार वरुथिनी एकादशी का जो व्रत है वो 4 मई को रखा जाएगा। शनिवार का ये दिन होगा। दोस्तों, यह एक शनिवार एकादशी है, तो आज भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना के साथ साथ हमें कुछ ऐसे उपाय भी जरूर करने चाहिए जो हमारे जीवन में जो अशुभ ग्रहों के प्रभाव हैं, जिसकी वजह से हमारे जीवन में बहुत सारी तकलीफें हैं, कठिनाइयां हैं, उसको हम दूर कर सकें, भगवान श्री हरि विष्णु की, माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकें। तो इसमें बहुत सारे उपाय मैं आपके साथ छोटे-छोटे शेयर करूंगी जो बड़ी आसानी से आप घर में कर सकते हैं। देखिए, आज वरुथिनी एकादशी के दिन आपने भगवान श्री हरि की पूजा कर ली है। आप पूजन घर में करते हो या किसी विष्णु मंदिर जाकर करते हो, आपकी जैसे इच्छा आप कर सकते हैं। इसके बाद आपको आज के दिन शमी के पेड़ का पूजन करना चाहिए। ऐसा करने से किसी भी व्यक्ति के जीवन में जो अशुभ ग्रह हैं, जिसकी वजह से उनके जीवन में तमाम तरह की तकलीफें आ रही हैं, वो तकलीफें दूर हो जाती हैं। चाहे वो जो अशुभ ग्रह हैं, शनि है, राहु है, केतु है, इसका अगर अशुभता का प्रभाव आ रहा है, शनि की साढ़े साती है, देखिए शनिवारी एकादशी है, तो शनि ग्रह को प्रसन्न करने के लिए, जो उनकी बुरी दृष्टि है उससे बचने के लिए आप इन उपायों को जरूर अपनाइएगा। तो पहला जो कार्य है, आपको शमी के पेड़ की पूजा करनी है। पूजन किस प्रकार करनी है, वहां पर आपको लेकर जाना है फूल, धूप, दीप, तिल और इसके साथ ही आटे का एक दीपक, थोड़ी सी हल्दी और एक टिकिया कपूर की। ऐसा अगर आप लेकर जाते हैं, उसका विधि विधान से पूजन करते हैं, पूजन करने के बाद जल से सिंचित करने के बाद, पुष्प धूप दीप करने के बाद में जो दीपक है खास तौर पर, वो आपको आज के दिन आटे का दीपक लगाना चाहिए शमी के वृक्ष में। अब देखिए, हर जगह पर शमी का वृक्ष नहीं होता है, तो आप अगर मंदिर में, अगर घर में जिन लोगों ने रखा है तो घर में कर सकते हैं, और आसपास के मंदिरों में आपको पहले से थोड़ा ढूंढ लेना है कि शमी का पौधा कहाँ पर है, आप वहां पर इस उपाय को कर सकते हैं। अगर शमी के पौधे के पास नहीं कर पाए तो इसी उपाय को आप पीपल के वृक्ष के नीचे ही कर सकते हैं, जो कि आमतौर पर, अ, सभी मंदिरों में मौजूद रहता है। तो आपको एक आटे का दीपक लगाना है, उस दीपक में आपको एक चुटकी हल्दी डालनी है और उसमें डालना है थोड़ा कपूर। उसके बाद उसे प्रज्वलित कर लेना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र को आपको जपते रहना है। ऐसा करने से जो आपके जीवन में धन प्राप्ति की किल्लत है, मतलब धन आपका अटका हुआ है, आपकी पदोन्नति नहीं हो रही, अटका हुआ है, तो इस उपाय के करने से उसमें आपको बहुत शीघ्र फायदा होगा। इसके साथ साथ जो ग्रह नक्षत्र जिसका अशुभ प्रभाव पड़ रहा है उसका प्रभाव धीरे धीरे शुभ होने लगेगा। तो इस उपाय को आपको जरूर कर लेना है।
अब दूसरा, अगर कार्य क्षेत्र में आप नौकरी में हो, व्यवसाय में हो, कहीं पर भी बाधाएं आती है, बार बार आपके काम होकर रुक जाते हैं, तो आपको इस कार्य को करना है। आज के दिन भगवान श्री विष्णु को सुबह की जब पूजन आप करते हैं, ग्यारह पीले रंग के फूल आपको अर्पित करना है। ग्यारह फूल अर्पित करना है, लेकिन पीले रंग के। आप कनेर के, गेंदे के फूल अर्पित कर सकते हैं। और इसके बाद वहीं पर बैठ करके आपको विष्णु सहस्त्र नामों का एक बार जप कर लेना है। घर में इस उपाय को किया है तो आप इन फूलों को अगले दिन जल प्रवाहित कर देंगे। अगर आपने मंदिर में किया है तो फिर तो अच्छी बात है, आप मंदिर में ही छोड़कर आ सकते हैं। इससे ऐसे व्यक्तियों को जो इन उपायों को करते हैं, उनके कार्य क्षेत्र में जो भी बाधाएं आ रही है, जो परेशानियां आ रही है, वो दूर हो जाती है। अगला उपाय दोस्तों आज के दिन बहुत ही सरल है, हम सभी को करना चाहिए। आज के दिन तुलसी माता का पूजन हमें जरूर करना चाहिए। देखिए, एकादशी की तिथि में सुबह में हम तुलसी माँ को जल से सिंचित नहीं करते। धूप दीप आप सुबह भी कर सकते हैं, भोग पुष्प, और शाम में आपको दीपक तो जरूर लगाना चाहिए। तो शाम में दीपक लगाते समय आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप करते हुए तुलसी माता की दीपक लगाने के बाद ग्यारह परिक्रमा कर लें। जो भी कामना, जिस भी इच्छा से आप इस उपाय को करते हैं, आपकी वो इच्छा भगवान श्री विष्णु माता लक्ष्मी की कृपा से जरूर पूर्ण होती है। तो इस उपाय को आपको जरूर करना है। आर्थिक तंगी से छुटकारा पाने के लिए ये आखिरी उपाय मैं शेयर कर रही हूँ, इसे जरूर अपना लीजिए। अगर बहुत ज्यादा परेशानियां हैं, लाख कोशिशें कर रहे हैं लेकिन आर्थिक तंगी से छूट नहीं पा रहे, तो ऐसे में आज एकादशी की तिथि में भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करें। और भगवान के, जैसा मैंने ऊपर के भी उपाय में बताया है, इस उपाय में भी है, विष्णु सहस्त्र नाम के साथ साथ कनक धारा स्रोत का पाठ करें। ऐसा करने से भगवान विष्णु के साथ साथ माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है और धीरे धीरे आर्थिक तंगी जो आपका पीछा नहीं छोड़ रही, उससे आपको छुटकारा मिलने लगता है। तो इस उपाय को जरूर कर लें। तो इस तरह से ये पांच सरल उपाय है जो इस वरुथिनी एकादशी, शनिवारी जो एकादशी है, आपको जरूर करना चाहिए। उम्मीद करती हूँ ये जो सभी उपाय मैंने शेयर किया, आप इनमें से ज्यादा से ज्यादा उपायों को जरूर अपनाएंगे और इसका लाभ उठाएंगे। वीडियो अगर पसंद आया है तो फैमिली फ्रेंड्स तक शेयर जरूर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारी आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को कृपया कर सब्सक्राइब कर लें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो को शेयर करूं वो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता दी, हर हर महादेव।